Hey guys, welcome back to our new video and मैं हूं आपका दोस्त मनीष। सो, आज हमारे सामने है magnite का kuro edition, जो कि आपको प्योर ब्लैक कलर में देखने को मिल जाते हैं एंड इसमें आपको कॉस्मेटिक चेंजेस भी देखने के लिए मिल जाते हैं। एक्स शोरूम प्राइस की बात करते हैं तो 8.28 lakh rupees ex showroom and on road पड़ती है अप्रॉक्स नौ लाख तीस हज़ार रुपये की। सो, इसमें दोस्तों आपको जो इंजन मिलता है वो आपको one litre three cylinder naturally aspirated engine देखने को मिलता है एंड इसमें आपको टर्बो इंजन भी देखने के लिए मिल जाता है, जो कि आपका सेम वन लीटर वाला है। ठीक है, इसमें आपको कोई भी डीजल वेरिएंट देखने को नहीं मिलता। वैसे तो दोस्तों कार काफ़ी अच्छी है। पहले की की बात करें तो कुछ इस टाइप से इसमें आपको की मिलती है, इसमें लॉक अनलॉक के बटन दिए गए हैं एंड इसमें आपको कीलेस एंट्री कंपनी ऑफर करती है इस kuro edition में। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए। फ्रंट की बात करें तो देखिए आपको जो ग्रिल मिलती है पियानो ब्लैक फिनिश में आपको देखने को मिलती है एंड वहीं लोगो की बात करें तो आपको निशान का लोगो देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। फ्रंट में आपको कैमरे की प्लेसमेंट देखने के लिए मिल जाती है। साथ ही आपको नंबर प्लेट की डेडिकेटेड पोजीशन है एंड ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है आपको 205 mm का। सो, इस kuro edition में जो आपको लाइट मिलती है वो आपको हेलोजन बल्ब के साथ मिलती है एंड इसमें आपको टर्न इंडिकेटर मिलते हैं वो भी हेलोजन बल्ब के साथ हैं। बाकी नीचे आपको डीआरएल्स देखने के लिए मिल जाते हैं। काफ़ी अच्छी लगती है फ्रंट से देखने में। एंड ब्लैक कलर में दोस्तों कार काफ़ी अच्छी लग रही है। यहाँ पर आपको टो हुक की पोजीशन देखने के लिए मिल जाएगी। सो फ्रंट में इतना ही कुछ आपको देखने को मिलता है दोस्तों इस कार में। एंड ये है इसके नॉर्मल से वाइपर। बाकी इसमें आपको auto rain sensing wiper company offer नहीं करती। सो ओवरऑल देख लीजिए आपके सामने। रूफ की बात करें आपको ब्लैक कलर की रूफ, वर्किंग आपको रूफ रेल्स देखने को मिलती हैं एंड सनरूफ आपको इस वेरिएंट में देखने के लिए नहीं मिलता या आपको magnite किसी वेरिएंट में देखने के लिए नहीं मिलता है। तो दोस्तों आपको कैसी लग रही है कार आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। लेंथ मिलती है आपको three nine nine four M M की, व्हील बेस मिलता है पच्चीस सौ एम एम का। सो काफ़ी अच्छे इसमें आपको सारे फिगर्स देखने के लिए मिलते हैं एंड सब फोर मीटर कैटेगरी में आपकी एसयूवी आती है, आप इसे कॉम्पैक्ट एसयूवी भी कह सकते हैं। साइड मिरर की बात करें, बॉडी कलर, इसमें आपको टर्न सिग्नल इंटीग्रेटेड, नीचे आपको देखिए कैमरे की प्लेसमेंट भी देखने को मिलती है एंड ये आपके ऑटो फोल्डेबल तो नहीं है बट आपको मिलते हैं इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल। मैं अंदर से आपको एक बार दिखाता हूँ, तो यहाँ से आप इन्हें एडजस्ट कुछ इस टाइप से कर सकते हैं। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो इसमें दोस्तों आपको यहाँ राइट साइड में देखने को मिलता है फोर्टी लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी एंड ये आपका सपोर्ट करेगी ई ट्वेंटी पेट्रोल। बाकी ये कार आपको दोस्तों डीजल में देखने के लिए नहीं मिलती, ना ही सी एन जी में आपको देखने के लिए मिलती है, सिर्फ ओनली ऑन पेट्रोल आपको ये देखने के लिए मिल जाती है। सो टायर साइज़ की बात करें तो इसमें आपको सिक्सटीन इंचेस का टायर देखने को मिलते हैं एंड डिज़ाइन देखिए आप एलॉय व्हील्स का ब्लैक कलर में क्या ही ज़बरदस्त लग रहे हैं with red calipers. And tyre size की बात करें तो आपको one ninety five sixty R sixteen का tyre size tubeless tyre company offer करती है दोस्तों इस kuro edition में। एंड कैलिपर्स की बात करें तो रेड कलर में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, फ्रंट में डिस्क ब्रेक है, रियर में आपको normal drum brake company offer करती है। तो चलिए बात करते हैं अब इस magnite की बैक प्रोफाइल की। तो आपके सामने है, काफ़ी अच्छी लगती है रियर प्रोफाइल से।
एंड जो इसमें दोस्तों आपको टेल लैम्प यूनिट मिलता है वो आपको हेलोजन बेस्ड है। देखिए निसान का लोगो मिलता है, magnite की आपके पास बैजिंग है। एंड यहाँ पर आपको जो लोअर बम्पर है वो आपको मैट ब्लैक फिनिश में एंड आपको चार पार्किंग सेंसर कंपनी ऑफर करती है इस कुरो एडिशन में। बाकी यहाँ पर आपको देखिए कैमरे की आपके पास पोजीशन है, यानी इसमें आपको रियर कैमरा मिलता है, नंबर प्लेट की डेडिकेटेड पोजीशन है। बाकी रिफ्लेक्टर भी आपको देखने को मिलते हैं, अंडर बॉडी आपके सामने जो कुछ इस टाइप से मिलती है। बाकी चार पार्किंग सेंसर भी आप देख सकते हैं दोस्तों। देखिए आपको वाइपर मिलता है, डिफॉगर मिलता है, हाई माउंट स्टॉप लैम्प है, शार्पिन एंटीना एंड स्पॉइलर वगैरह आपको सब कुछ इस कुरो एडिशन में देखने के लिए मिलता है। जो चलिए अब बात करते हैं अगर इसके टेल लैम्प यूनिट की, तो आपको हेलोजन बेस्ड आपको टेल लैम्प यूनिट देखने को मिलती है। एंड इसमें आपको टर्न सिग्नल इंटीग्रेटेड वगैरह देखने को मिलते हैं। काफ़ी अच्छी लगती है, डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है। बूट स्पेस की बात करें, रिफ्लेक्टर सेंसर दिया गया है एंड पार्सल ट्रे आपको कंपनी ऑफर करती है। सो बूट स्पेस की बात करें तो आपको 336 लीटर का बूट स्पेस देखने को मिलता है। तीन चार बैग तो ईजिली आ जाएंगे। लाइट की आपके पास पोजीशन है, यहाँ पर आपको हुक्स वगैरह भी दिए गए हैं छोटी मोटी पन्नी टांगने के लिए। एंड इस साइड भी आपको हुक्स वगैरह देखने के लिए मिलते हैं। सो स्टेपनी व्हील की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आप देखिए आपको रेड कलर में 14 इंचेस का टायर देखने को मिलता है स्टील व्हील रिम के साथ। एंड टायर साइज़ की आप प्रोफाइल की बात करें तो one sixty five eighty R fourteen का टायर साइज़ आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो उतना ही कुछ दोस्तों आपको बूट में देखने के लिए मिलता है। ड्राइवर साइड डोर की बात करें तो आपको देखिए रिफ्लेक्टर सेंसर देखने को मिलता है। ओपन करते हैं एंड ये है इसका door trim. So door trim आपको ब्लैक कलर में मिलेगा फैब्रिक टच के साथ। ये जो आपको पूरा पार्ट है ये आपको फैब्रिक टच में देखने को मिलता है। एंड ऊपर आपको remaining hard plastic lock unlock करने के आपको आ, बटन दिए गए। बाकी ये है इसके पूरा पैनल। यहाँ देखिए आपको ये ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में है। यहाँ पर आप ग्रैब हैंडल्स हैं एंड चारों पावर विंडो के कंट्रोल्स हैं। बाकी पूरा मिरर सेट करने के लेआउट वगैरह आपको देखने के लिए मिल जाता है। काफ़ी बढ़िया मिरर को फोल्ड अनफोल्ड करने के बटन्स भी दिए गए हैं, मतलब काफ़ी अच्छे features हैं। बाकी नीचे आपको बोतल स्पेस है, स्पीकर है, यानी इसमें आपको चार स्पीकर प्लस दो ट्विटर का सेट देखने को मिलता है इस magnite kuro edition में। एंड अब सीट हाइट एडजस्टमेंट की बात करते हैं तो आपको मैन्युअली सीट हाइट एडजस्टमेंट देखने के लिए मिलती है। एंड अगर सीट्स की बात करें तो आपको फैब्रिक क्वालिटी में आपको सीट्स देखने के लिए मिल जाती हैं। सो, दोस्तों अभी आप देख रहे हैं इस कुरो एडिशन का इंटीरियर जो कि आपको प्योर ब्लैक कलर में मिल जाता है एंड काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। सो, इसमें आपको काफ़ी सारे features भी देखने को मिलते हैं, हिल असिस्ट वगैरह। या सेंटर में आप जैसे ही आओगे तो यहाँ देखिए आपको जो टच स्क्रीन मिलती है दोस्तों वो आपको मिलेगी एट इंच की। एंड ये दोस्तों आपका सपोर्ट करती है Android Auto and Apple CarPlay. बाकी फिट एंड फिनिश काफ़ी अच्छी है nissan magnite की। एंड टच स्क्रीन लगती भी दोस्तों काफ़ी अच्छी है, थोड़ी और बड़ा साइज होता तो काफ़ी बेटर होता। सो, नीचे की तरफ जैसे ही आओगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको देखिए defogger, hazard and lock unlock करने के बटन्स आपको यहाँ देखने को मिलते हैं। डोर लॉक करने के बटन्स सब कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। स्विच की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, ऑटोमेटिक एसी आपको कंपनी ऑफर करती है। एंड ये देखने में दोस्तों काफ़ी फ्यूचरिस्टिक लगता है देखने में। देखिए काफ़ी अच्छा डिजिटल फॉर्म में आपको पूरा जो भी इसके डायल के अंदर है सब आपको डिजिटल फॉर्म में देखने के लिए मिल जाता है।
एंड नीचे की तरफ यहाँ देखिए आपको वायरलेस मोबाइल चार्जर देखने को मिलता है इस कुरो एडिशन में, काफ़ी अच्छी बात है। साथ ही आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप का ऑप्शन भी देखने के लिए मिलता है, यानी इसमें आपको पुश स्टार्ट देखने के लिए मिल जाता है। सो, नीचे की तरफ दोस्तों बात करें तो यहाँ पर आपको देखिए ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट है एंड एक यूएसबी चार्जिंग पोर्ट, थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है मोबाइल वोबाइल रखने के लिए। एंड ये है दोस्तों आपका five speed manual gear box and gear knob कुछ इस टाइप से मिलता है। क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, साथ ही मैनुअल हैंड ब्रेक भी आपको देखने को मिलता है। एंड यहाँ देखिए क्वालिटी काफ़ी अच्छी, टू कप ग्लास होल्डर के साथ एक कार आपको ऑफर की जाती है। तो दोस्तों बात करते हैं अगर इसके आर्म रेस्ट की तो आपको फैब्रिक टच के साथ, एंड ये आपका ओपन नहीं होता आई थिंक सो मैंने काफ़ी ट्राई किया बट ओपन नहीं हुआ है। बाकी कुछ इस टाइप से आपको पूरा फैब्रिक टच के साथ देखने के लिए मिल जाता है। दोस्तों बात करते हैं अगर इसके ग्लव बॉक्स की तो आपको अंदर लाइट देखने को मिलती है एंड काफ़ी बड़े साइज़ का आपको इसमें ग्लव बॉक्स देखने के लिए मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी स्पेस है अंदर। सो इसलिए आप अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह कैरी कर सकते हैं। एंड अब बात करते हैं अगर इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो यहाँ देख सकते हैं आपको फुली डिजिटल फॉर्म में देखने के लिए मिलता है। इधर आपको मिलता है दोस्तों टेम्परेचर मीटर, ये स्पीडोमीटर एंड ये आपका सारा वर्क करेगा एज ए आरपीएम मीटर भी। एंड राइट साइड की बात करें तो आपको फ्यूल गेज मीटर वगैरह देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि आपका कम्प्लीटली डिजिटल फॉर्म में देखने मिलता है, कलरफुल डिस्प्ले के साथ है। एंड स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो आपको राउंड शेप मिलता है, लेदर रेट तो नहीं है बट काफ़ी अच्छी फिट एंड फिनिश है। देखिए निशान का लोगो मिलता है बीच में, आपको थ्री स्पोक आपको स्टीयरिंग व्हील मिलने वाला है। सो, बात करते हैं अगर लेफ्ट साइड की, तो यहाँ पर आपको देखिए वॉल्यूम के कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं, मोड्स वगैरह यहाँ पर कुछ इस टाइप से सोर्स वगैरह के कंट्रोल्स है left side. And right side की बात करें तो यहाँ पर आपको दोस्तों ट्रिप से रिलेटेड कंट्रोल्स देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको मिलते हैं लाइट्स के कंट्रोल जो कि आपके नॉर्मल है एंड वाइपर भी आपको नॉर्मल देखने को मिलता है, यानी auto rain sensing wiper company offer नहीं करती इस कूरो एडिशन में। बाकी एडजस्टमेंट देख लीजिए, आपको टिल्ट मिलता है एंड टेलीस्कोपिक का ऑप्शन आपको नहीं मिलता। चलिए कोई बात नहीं, इतना तो खैर चलता है। ऊपर की बात करें आपको हार्ड प्लास्टिक का यूज़ देखने के लिए मिलता है एंड ओवरऑल डैशबोर्ड का लेआउट कुछ इस टाइप से मिल जाता है आपको, काफ़ी बढ़िया लगता है देखने में। एसी वेंट की प्लेसमेंट सब कुछ आपको देखने के लिए मिल जाती है। सो फ्रेंड्स अगर बात करें इसके रूफ की ना, तो आपको ब्लैक कलर की रूफ देखने को मिलती है। नॉर्मली आपको बेज कलर की मिलती है बट इसमें आपको ब्लैक कलर की रूफ ग्रैब हैंडल्स मिलते हैं, सॉफ्ट क्लोजिंग कुछ इस टाइप से बंद हो जाते हैं। एंड टोटल आपको जो इंटीरियर बिल्कुल ब्लैक है, देखिए वैनिटी मिरर आपको नहीं मिलता है इधर, ठीक है। एंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, कैबिन लाइट्स आपको मिलती है हेलोजन बल्ब के साथ। बाकी देखिए कुछ इस टाइप से इसको आप बंद चालू भी कर सकते हैं, वाइट लाइट होती तो और भी बेटर होता। एंड यहाँ पर आपको माइक की प्लेसमेंट है। अदर साइड बात करें तो यहाँ पर आपको वैनिटी मिरर देखने को मिलता है बट आपको लाइट्स नहीं मिलती एंड क्वालिटी वास्तव में इनकी काफ़ी अच्छी है। सो फ्रेंड्स कुछ इतना ही मिलता है आपको कुरो के डैशबोर्ड में इंटीरियर में। आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। सो, बात करते हैं अगर इसके थाई सपोर्ट की एंड नी रूम की, तो आप पीछे वाली सीट पर बैठ चुका हूँ, नी रूम काफ़ी अच्छा है। साथ में ही थाई सपोर्ट की बात करें तो वो भी दोस्तों आपको इस magnite में काफ़ी अच्छा देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। यहाँ देखिए आपको एसी वेंट की प्लेसमेंट मिलती है, रियर एसी वेंट्स की, एंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। बाकी नीचे आपको ट्वेल्व वोल्ट का एक चार्जिंग सॉकेट भी देखने के लिए मिल जाता है।
सो, अब जो आपको उसमें सीट मिलती है वो आपको सिक्सटी फोर्टी में स्प्लिट मिलती है। दो हेडरेस्ट इन्हें आप एडजस्ट कर सकते हैं, बीच में आर्म रेस्ट है with two cup glass holder and complete आपको फैब्रिक अपहोल्स्ट्री के साथ सीट्स देखने को मिल जाती हैं। तीनों पैसेंजर के लिए दोस्तों आपको सीट बेल्ट देखने को मिलती हैं एंड इसमें आपको आइसोफिक्स सीट्स वगैरह भी देखने के लिए मिल जाती हैं, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। बाकी आप बात करें तो इसमें तीन पैसेंजर आराम से बैठ सकते हैं इन सीटों में। पीछे आपको पार्सल ट्रे आराम से देखने के लिए मिल जाती है। सो ओवरऑल दोस्तों इतना ही कुछ मिलता है इस कार के इंटीरियर डैशबोर्ड में। आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं अगर इसके इंजन की, तो दोस्तों इसमें आपको one litre three cylinder naturally aspirated petrol engine देखने को मिलता है एंड जो कि आपके पावर प्रोड्यूस करता है seventy one B H P और नाइन्टी सिक्स एन एम का टॉर्क। बाकी आपका ये थ्री सिलेंडर इंजन रहने वाला है एंड एवरेज की बात करें तो आपको अच्छा खासा एवरेज देखने को मिलता है लगभग अठारह से उन्नीस के बीच में। एंड ये आपकी फोर स्टार सेफेस्ट कार है। बाकी आपको डैम्पिंग बोनेट में देखने के लिए जरूर मिल जाती है। सो ये था आपका complete walk around of all new 2024 Nissan Magnite Kuro edition and ex showroom price पड़ता है इसका आठ लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये। सो हमने किया दोस्तों इसका कंप्लीट वॉक अराउंड एंड बताया आपको कि इसमें आपको क्या features देखने के लिए मिल जाते हैं। ये कार आपको अवेलेबल है ब्लैक कलर में एंड एक्स शोरूम प्राइस पड़ता है इसका आठ लाख अट्ठाईस हज़ार। सो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, जुड़े रहे हमारे साथ ऐसी नई कार की टेस्टिंग वीडियो के लिए।